And welcome to my YouTube channel Himalayan Overlander. और कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ सभी स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। पहले तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जो हमारे आपने लेह लद्दाख ट्रिप वाले वीडियोस को इतना सारा प्यार दिया और एक महीने में 100 सब्सक्राइबर हो गए हैं, जिसका आप सभी को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। और आज निकल गए हम एक रैंडम ट्रिप के लिए जिसका कुछ पता नहीं था हमें। कल ही प्रोग्राम बना, आज सुबह सामान इकट्ठा किया, गाड़ी में डाला और चल दिए। एक्चुअली मैं रक्षाबंधन के लिए ब्रदर आया हुआ है दिल्ली से, शुभम।
Hello guys.
तो इसने कहा भैया कहीं चलते हैं, तो मैंने कहा चलो छुट्टी थी तो इस वजह से निकल गए। सभी से माफ़ी भी मांगना चाहूँगा कि इतने टाइम बाद वीडियो आई है। बेसिकली ऑफिस में ज़रा काम था जिस वजह से वीडियोस वगैरह नहीं डाल पाया, लेकिन अब आपको वीकली एक वीडियो ज़रूर मिल जाएगी। तो इस वीडियो के बाद आपके लिए कुछ सरप्राइज़ भी है, तो वो आपको अगली 2-3 वीडियो में पता चलेगा क्या सरप्राइज़ है। तो चलिए चलते हैं अपनी रैंडम ट्रिप के लिए पहाड़ों की तरफ, और आप देखिए यहाँ के नज़ारे तब तक। तो गाइस अभी हम पहुँचने वाले हैं कालसी, और देखते हैं चकराता जाते हैं या रास्ते में ही कहीं रुकेंगे, डिपेंड करता है, जहाँ अच्छा नेचर देखने को मिलेगा वहीं रुक जाएंगे।
तो देखिए बरसात के टाइम पे पहाड़ों पे हरियाली कितनी अच्छी हो जाती है, जहाँ देखो बस हरियाली ही हरियाली। ये देखिए अमेजिंग। और अभी हम हैं बैराइट खाई वाले रास्ते पर। ये नीचे जो दिख रहा है आपको उधर डाक पत्थर और कालसी दिख रहा है। अभी हम पहुँचे हैं व्यासी, और जो ये आप देख रहे हैं ये है हमारा Vyasi project, Vyasi hydro project, जो 120 मेगावाट का है। यहाँ पे दो मशीनें लगी हैं 60-60 मेगावाट की, और ये नीचे पावर हाउस है, और ये ऊपर जूम करके दिखाता हूँ आपको, ये HRT है। यहाँ से पेन स्टॉक आता है और अंदर ही अंदर पेन स्टॉक जो जा रहा है वो नीचे इधर पावर स्टेशन पे जा रहा है। और यहाँ दो मशीनें लगी हैं 60-60 मेगावाट की, तो टोटल 120 मेगावाट का ये प्रोजेक्ट है। और अभी जस्ट अप्रैल में ही कमीशन हुआ है ये प्रोजेक्ट। तो गाइस ये है हमारा लोकेशन जहाँ हम आज रात camping करेंगे। ये अपना rooftop tent और ये टार्प हो गई, शेड हो गया। तो यहाँ आज अपनी होने वाली है camping. अंधेरा होने वाला है तो इसीलिए टेंट वेंट अपना पूरा सेटअप पूरा कर लिया है। और ये पहाड़ों की गोद में हो रही है camping, और अभी तक हमने खूब मज़े कर लिए हैं। स्विमिंग पूल भी है यहाँ पे, लेकिन एक्चुअली में पानी नहीं भरा है तो इस वजह से थोड़ा सा लेट हो गई, अदरवाइज़ तो फिर नहाने का भी मस्त मज़ा आता। दिखाता हूँ आपको कहाँ पे है स्विमिंग पूल। ये है अपना पूरी camping की जगह, और ये है सामने स्विमिंग पूल जो खाली पड़ा हुआ है।
और अभी हम फ़िलहाल हैं जमुना नदी के बगल में, व्यासी पावर प्रोजेक्ट से थोड़ा सा पहले और व्यासी का जो डैम है उसके बीच में। ये है camping लोकेशन हमारी। बाकी अभी लाइटिंग वाइटिंग करके फुल सेटअप करके फिर आपको यहाँ के बढ़िया वाले नज़ारे दिखाते हैं। तो गाइस सेटअप अपना कंप्लीट हो गया है। ये अपना rooftop tent, अंदर लाइट जल रही है। ये अपना कुछ सेटअप बनाया हुआ है जहाँ पे अपना ये अपना kitchen setup है, जहाँ अपना खाना वाना बनाने के लिए। और इधर बैठे हैं हम लोग आराम से एंजॉय करते हुए। Guys good morning and welcome back to our channel. तो सुबह के बजे हैं 5:30 और ये है हमारी camping लोकेशन जहां हमने कल कैंप किया था। कल इतनी ज़्यादा ब्लॉगिंग नहीं कर पाए because late पहुंचे थे काफ़ी, तो थकान बहुत ज़्यादा हो गई थी, तो अपना खाना वाना बना के खा पी के जल्दी सो गए थे। तो जस्ट अभी उठे हैं और ये शुभम बर्तन लेके जा रहा है जो कल खाना पकाया था, अब इनको धोने जा रहे हैं। <laughs> एक्चुअल में पानी की थोड़ी तंगी है अभी यहाँ पे जहाँ पे हम आए हैं। यहाँ पे पानी का पीछे से पाइपलाइन एक्चुअली में कुछ प्रॉब्लम कर रही है, जिस वजह से पानी नहीं आ रहा है। तो गाड़ी को करते हैं बंद और चलते हैं पानी के स्रोत की तरफ, जहाँ पे फ्री का पानी है, बढ़िया ठंडा ठंडा। तो वहीं जाके अपना फ्रेश फ्रेश होते हैं। फिर आपको दिखाता हूँ यहाँ पे जहाँ हम रुके थे कल। तो कल तो नहीं दिखा पाया, तो अभी दिखाता हूँ आपको कैसी लोकेशन है। ये है वो लोकेशन जहाँ हम कल रुके थे। ये सारी लोकेशन जितनी जगह है ये सब इन्हीं का ही है। और यहाँ पे हमने अपनी गाड़ी पार्क करी थी जहाँ हम रुके थे। तो चलिए अब चलते हैं। ये स्विमिंग पूल भी है यहाँ पे, लेकिन एक्चुअली में आजकल बरसात है तो पानी खाली किया हुआ है इसमें से।
इधर सारे आम का पूरा बगीचा है इधर, और सब्जियां वगैरह लगा रखी हैं। अखरोट के पेड़ हैं और आपका आड़ू के पेड़ हैं, ये सब लगा रखे हैं इन्होंने। क्या नाम है इसका? मफिन। मफिन नो, ये देखो। <laughs>
इसको स्मेल आ गई अंडों की, तभी आ रहा है।
हाँ, Muffin no.
वैसे वो करना, पत्थर सुखाना, फिर इसको फेंकना, पत्थर लेके आता है वो वाला कोई बड़ा है ना कोई जैसे कोई।
और ये डॉगी इतना बढ़िया है, इसे अगर पत्थर दो, पत्थर फेंक के दो तो पत्थर भी उठा के लेके आता है।
अरे नीचे नीचे जाओ, नहीं ऐसे ही जा रहा है नीचे।
<laughs>
चल पहले ही चला।
वो देखो, वो पत्थर अब वो वहां से वो पत्थर उठा के लाएगा वो। <laughs>
अभी मुंह पे दबा लेता होगा ना।
ये देखो,
अरे वाह, वही पत्थर
ट्रेंड कर रखा है पूरा इसको। वो पत्थर फेंका दोबारा से।
अब ढूंढेगा वो ठीक ही तरह।
ये यहाँ पे मिर्चें वगैरह लगा रखी हैं और लगा रखे हैं बैंगन। चलो जी चलें फिर। ये दोनों डॉगियों का घर, और ये यहाँ पे मचान बना रखा है ऊपर, वहाँ बैठने का बहुत बढ़िया है, गद्दे वद्दे लगा के आराम से बैठते हैं। तो कल यहीं बैठे थे हम भी। सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक हो जाएगी आज बढ़िया वाली। <laughs> है शिवम,
हाँ,
ऐसे तो मॉर्निंग वॉक होती नहीं है।
ये ना हो कि बहुत दूर हो, चलते चलते मिल ही नहीं रहा हो।
नहीं नहीं, ज़्यादा दूर नहीं होगा।
हाँ वो तो ये आवाज आ तो रही है, ये पानी की आ रही होगी। अच्छा,
पानी तो नीचे वो जमुना नदी है ना,
अभी गंदा हो रखा है बहुत जमुना पानी में, मतलब इतना साफ
तो यमुना का पानी तो अभी गंदा ही है, वो बरसात चल रही है ना। फिलहाल अभी इतना डेवलप नहीं हुआ है ये फार्म, धीरे धीरे कर रहे हैं इसको डेवलप। तो इधर अभी इतनी ज़्यादा फैसिलिटीज़ नहीं है। ये है कि हाँ नॉर्मल फैसिलिटीज़ हैं जो होनी चाहिए।
और ये है सुबह सुबह के नज़ारों पहाड़ के। पर साथ में वैसे एक चीज़ है, मज़ा आता है पहाड़ों में आके, क्योंकि ग्रीनरी इतनी ज़्यादा होती है कि हद से ज़्यादा। गाइस अभी रास्ते में आ रहे थे तो ये बोर्ड दिखा जो हमारे डिपार्टमेंट ने लगा रखा है। <laughs> एक्चुअली मैं जिस पावर प्रोजेक्ट के बारे में मैं आपको बता रहा था, ये उसी के रिगार्डिंग है। तो देखेंगे आज, कोशिश करेंगे वहाँ जाने की। कोशिश क्या करेंगे, जाएंगे आज। एक्चुअली मैं शुभम को दिखाना है पावर प्रोजेक्ट, तो आज है वहाँ का हमारा जाने का प्रोग्राम। तो फ़िलहाल बस पानी का देखते हैं, कहाँ पानी मिल जाए तो अपना नहा धो के तैयार होके निकलते हैं। और ये देखिए आप, ये है यमुना नदी। आजकल यमुना नदी में भी पानी काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन गंदा बहुत ज़्यादा है अभी फ़िलहाल। और मेरे ख्याल से डैम के गेट जो हैं वो खोल रखे हैं पूरे, तभी इतना फ्लो आ रहा है पानी का। बाकी डैम पे चलेंगे तो आपको दिखाएंगे कैसा कैसा बनाया है हमने डैम। और वो देखिए सामने जो पहाड़ियाँ दिख रही हैं आपको, उस तरफ है मसूरी, और बादल ही बादल हो रहे हैं।
तो गाइज़ सामान वगैरह हमारा सारा पैक हो गया है और फ़िलहाल अब यहाँ से निकल रहे हैं आगे। अब आगे जा रहे हैं हम, एक जगह है यहाँ पे जहाँ पे झरना है, काफ़ी बहुत बड़ा झरना है, तो सोच रहे हैं वहीं जाके नहा वहा लें, फ्रेश हो लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो जस्ट निकलते हैं अब यहाँ से, तो दिखाते हैं अब आपको झरने के नज़ारे। लेकिन मुझे लगता है ब्लॉग काफ़ी लंबा हो रहा है ये, तो इस ब्लॉग को फ़िलहाल यहीं पे एंड करते हैं और नेक्स्ट ब्लॉग में आपको दिखाते हैं झरना, और वहीं नहाएंगे, वहीं अपना ब्रेकफास्ट वगैरह बनाएंगे। तो फिर चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। शुभम से बाय।
Bye bye.
तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय।